कांग्रेसी नेता एवं पूर्व शहर अध्यक्ष शेख हुसैन ने भाजपा नेता चंद्रशेखर बावनकुले पर कार्रवाई करने की मांग की है। शेख हुसैन ने कुछ दिन पहले ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा था। इस वक्तव्य के बाद हुसैन ने खुलासा भी किया था कि उन्होंने मुहावरा बोला था, मगर गिट्टी खदान थाने में उन पर मामला दर्ज किया गया था। इसके बाद हुसैन को जमानत भी मिली थी, मगर भाजपा की ओर से उन्हें गिरफ्तार करने की लगातार मांग पुलिस आयुक्त से की गई। भाजपा नेता चंद्रशेखर बावनकुले की अगुवाई में आयुक्त को निवेदन भी दिया गया। इसके बाद पुलिस भवन में ही बावनकुले की ओर से पत्र परिषद ली गई। इसका असर भी दिखाई दिया। इस पत्र परिषद का विरोध भी हुआ। अब हुसैन ने भी इस मामले में भाजपा नेता चंद्रशेखर बावनकुले पर कार्रवाई करने की मांग की है। साथ ही उन्होंने कहा कि बावनकुले पर भी ईडी कार्रवाई की जानी चाहिए।
नहीं, मेरे को गिरफ्तारी की मांग का सवाल ही पैदा नहीं होता। मैंने ऐसी कौन सी गलती किया है, क्या किया है, समझे क्या? मेरा भाषण जो दिया है मैंने, और जो भाषण है मेरा, उसके बाद एक वो मोहरा बोला है मैंने, उसमें ऐसी कौन सी बड़ी बात है? और जो गिरफ्तारी की बार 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 गिरफ्तारी होनी चाहिए, और मेरे ऊपर में जो धारा के ऊपर में केस लगाई वो लगाई हुई है पुलिस कमिश्नर ने, और उसके लिए मैं वहाँ जाके अपना वहाँ से बयान बाई की स्टेटमेंट में के आ गया मेरा। अब उसके बाद और कौन सी ऐसी केस लगाने, और ऐसा होता है कि एक बार गुना दर्ज होने के बाद में और बार बार गुने दर्ज होते हैं। आप इसकी बात करते हैं, नूपुर शर्मा पैगंबर के बारे में बोलती है, ये हिंदुस्तान, ये दुनिया के मुसलमानों के लिए यानी बहुत है ना असंतोष है, उससे उसके ऊपर केस नहीं लगा रहे आप, उसको गिरफ्तार नहीं कर रहे, उसको बचाने का काम कर रहे हैं। ये कौन सा देश है ये? प्रधानमंत्री को समझता नहीं पैगंबर कौन है, हमारे पैगंबर के बारे में बोल रहे हैं ना। तो इस तरीके से बोलने वाले पे कार्रवाई नहीं कर रहे, और हिंदुस्तान देश के अंदर में एक माहौल खराब कर रहे। आज देश के अंदर में, आज तो ऐसे कई इशू के ऊपर में देश के अंदर में लोग आंदोलन कर रहे हैं, लड़ाई हो रही है, उसको डाइवर्ट करके महंगाई बढ़ रही है, बेरोजगारी बढ़ रही है, आज किसानों की समस्या है, आज तर, लोग त्रस्त हो गए, आत्महत्या कर रहे हैं लोग, समझे क्या? ये सबको बाजू में कर रख कर इस तरीके के फालतू बातों के ऊपर में लोगों को टर्न करने का काम ये जो सरकार कर रही है, उसको उसके तरफ में इनका ध्यान नहीं है। नेताओं का महंगाई बढ़ रही है, ये बीजेपी के इतने एमएलए आज कहने कितनी महंगाई बढ़ रही है, मनमाने तरीके से लोग धंधा कर रहे हैं, पैसा कमा रहे हैं, जाके चेक नहीं करते हो घर में, इनको बच्चे बात इनको कोई ये नहीं है। तो हमारा मेरा कहना उसके ऊपर में काहे के लिए मेरे को गिरफ्तार करने की बात कर रहे हैं? गिरफ्तार तो इनको करना चाहिए।
बावनकुले जी ऑटो चलाते थे और ऑटो चलाने के बाद आज वो क्या है, कितनी करोड़ों की प्रॉपर्टी पूरे कोराड़ी से लेके वहाँ तक के पूरी उन्होंने अपनी पूरी काश्तकारों की ले लिया उन्होंने ज़मीन, रजिस्ट्री उनके नाम से हो गई है, है ना। गरीब काश्तकार को आज खाने को आधा सबको, सबके ज़मीनें इन्होंने खरीद लिए, कितने घोटाले। ईडी की कार्रवाई उनके ऊपर में होना चाहिए। ईडी से हम निवेदन करते हैं कि उनके पास ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉपर्टी है उसका इंक्वायरी करनी चाहिए और ईडी की कार्रवाई होनी चाहिए। खोपड़े क्या बोलता है, वाटोड़ा की ज़मीन जो एनआईटी की, वहाँ पर कितना भ्रष्टाचार किया इन्होंने। भूमाफिया ने वहाँ पर मैं एनआईटी की ज़मीन को बेचा और गरीबों को प्लाट बेचे। वहाँ कितना आंदोलन हुआ, गरीबों ने बोला कि इसमें खोपड़े का पूरा हाथ है करके, लेकिन एनआईटी बाद में वहाँ गई, लोगों को बुलडोजर चलाएंगे ये चलाएंगे, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई। ये एमएलए है, ये सरकार में पद पे है, तो इन पे कोई कार्रवाई नहीं होगी। और शेख हुसैन जिसने आज 25-30 साल से घंटानाद आंदोलन किया, किया है, कई ऐसे बड़े बड़े मामले मैंने उठाया, लोगों को न्याय दिलाना किया का काम किया। बिल्किस हत्याकांड, हत्याकांड जैसा मामला जो दब गया था उसको उठाकर मैंने 300 का 2 का गुना और कई अन्याय के खिलाफ लड़ा। इंडियन जिम खाना आज उसका एक उदाहरण मौजूद है। वहाँ कॉम्प्लेक्स बन रहा था, हमने आंदोलन किया, उसमें डी वाई एम सी और 2-3 लोग सस्पेंड हुए। आज इंडियन जिम खाना जहाँ के वहाँ है। हमने कई 2 रुपये का लेने देने किसी से नहीं किया, इसलिए मेरी जो छवि है वो मेरी छवि जो बनी हुई है करके मेरा लोग साथ देते हैं, समझे कि। और उसकी मेरी छवि को ये खराब करने का काम कर रहे हैं। nagpur शहर में मैं आईएनआईटी का आदमी हूँ, मैं मैंने बोला उसको बार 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 करके माहौल को ख़राब करने का काम कर रहे हैं। nagpur शहर ये हजरत बाबा ताजुद्दीन का शहर है, यहाँ दीक्षा भूमि है, यहाँ कोराडी का मंदिर है और सब मिलकर भाईचारे के साथ में रहते हैं, तो उसको ये बिगाड़ने का काम कर रहे हैं।
INBCN NEWS के लिए कैमरा पर्सन सुभाष बुटले के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।